तो अब हम अप्लाई करेंगे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन concave और Convex mirror को समझने के लिए। पहले देखते हैं concave और Convex mirror बनते कैसे हैं। तो मान लो ये आपका कोई सर्कल है और ये हो गया आपका सेंटर पॉइंट, जिसको हम सी से डिनोमिनेट कर रहे हैं। तो अगर हम इसको ऐसे कहीं से काट दें तो जो पार्ट ये वाला बचेगा इसको हम concave या Convex mirror में कन्वर्ट कर सकते हैं। वो मैं आपको बताता हूँ कैसे। तो देखिए ये सर्कल है, ये मैंने सेंटर पॉइंट ले लिया और मैं अभी यहाँ से इसको कट कर देता हूँ। तो ये आपका ये वाला पार्ट बचा। अगर मैं इस बचे हुए पीस इस साइड से कोट कर देता हूँ तो जो लाइट है इधर से रिफ्लेक्ट करेंगी, तो ये हो गया आपका Convex mirror. और अगर मैं इस कटे हुए पीस को ऐसे रख दूं और यहाँ से कोट कर दूं, ये बन जाएगा आपका concave mirror. अभी तक मैंने आपको दो चीज़ें बता दी, concave और Convex mirror कैसे बनता है। और जो सी होता है ये होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, जो एक्चुअल में सेंटर होता है अगर concave और Convex mirror को हम पूरा एक सर्कल में कन्वर्ट कर दें। तो आगे बढ़ते हैं। अगर कोई भी लाइन इस सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकल के mirror से गुजरती है तो हम इसको बोलेंगे प्रिंसिपल एक्सिस, ओके। और जहां पे ये इंटरसेक्ट करेगी mirror को उसको बोलेंगे हम पोल। हम इसको पी से डिनोट करते हैं। तीन चीज हो गई, सेंटर ऑफ कर्वेचर, पोल और आपका प्रिंसिपल एक्सिस। तो जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर पी तक जो डिस्टेंस रहेगी वो रेडियस होगा, क्योंकि ये एक्चुअल सर्कल का सेंटर है तो ये रेडियस होगा। तो जो डिस्टेंस पीसी होगी वो इक्वल टू रेडियस होगा ओरिजिनल सर्कल का। ठीक है, ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अब हम बात करते हैं कि concave और Convex mirror अगर हम लाइट बीम इसके ऊपर फेंके तो ये कैसे रिएक्ट करेंगे। तो अगर हम पहले concave mirror लेते हैं, अगर कोई भी लाइट बीम प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाती है और इसके ऊपर स्ट्राइक करती है तो यहाँ पे लगेगा आपका लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, तो ये लाइट कुछ ऐसे यहाँ से रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी। अगर हम दूसरी लाइट बीम लेंगे तो ये भी उसी पॉइंट से गुजर जाएगी। अगर हम तीसरी लेंगे तो ये भी उसी पॉइंट से गुजर जाएगी। तो जिस पॉइंट के ऊपर ये प्रिंसिपल एक्सिस को कट कर रही है उसको हम बोलते हैं फोकस, एफ। जो आपका फोकस होता है वो सेंटर और पोल के बिल्कुल बीचों बीच होता है, यानी कि सी एफ डिस्टेंस जो होगी वो एफ पी के बराबर होगी, जो equal to R by two होगी, यानी कि जो रेडियस होगा उसका हाफ होगी। तो अभी आपको ये कंसेप्ट पता चल गया कि प्रिंसिपल एक्सिस किसको बोलते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर किसको बोलते हैं, पोल किसको बोलते हैं और फोकस किसको बोलते हैं। अगर हम Convex mirror की बात करें तो ये रहा आपका प्रिंसिपल एक्सिस जो, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर और mirror के बीचों बीच जा रहा है, ये हो गया आपका पोल। अगर यहाँ पे लाइट बीम यहाँ पे आती है तो ये यहाँ से रिफ्लेक्ट बैक करेगी। अगर हम इसको पीछे एक्सटेंड करेंगे तो वो एक स्पेसिफिक पॉइंट के ऊपर मीट करेंगे सारी लाइट्स। देखिए ऐसे।
तो इस पॉइंट को बोलेंगे फोकस। यहाँ पे भी P F is equal to F C होगा, जो कि equal to R by two होगा आपका। ये तो हो गए बेसिक नाम जो हम आगे यूज करने वाले हैं। तो अभी आपको concave और convex mirror के बेसिक मैंने बता दिया। अब हम बात करते हैं कि image कैसे फॉर्म होती है इन दोनों mirrors में। तो अभी हम बात करेंगे कि concave mirror में इमेज फॉर्मेशन कैसे होती है। तो हम पहले रूल की बात करेंगे, रूल नंबर वन। तो मान लो ये आपका concave mirror है, यहाँ पे कोटेड साइड है, यहाँ पे आपका फोकस है, यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर है, यहाँ पे पोल है। कोई भी लाइट बीम जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जा रही है वो गुजरेगी फोकस में से। ये हो गया आपका rule number one. Rule number two, ये हो गया आपका पोल, यहाँ पे फोकस, यहाँ पे आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब कोई भी लाइट जो सेंटर ऑफ कर्वेचर्स में से गुजर रही है वो वापस वैसे ही चली जाएगी, ऐसे पूरा 90 डिग्री पे चली जाएगी। ये क्यों होता है? देखिए, अगर आप सर्कल लो और वहाँ पे लो आप टेंजेंट, यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर है तो ये लाइट होगी आपकी पूरी 90 डिग्री के ऊपर। तो अगर कोई भी लाइट यहाँ पे आती है तो वो यहाँ पे स्ट्राइक करके वापस चली जाएगी, जो हमारा बोलता है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। तो इस वजह से ये रूल नंबर टू है। अब मैं बात करता हूँ रूल नंबर थ्री की। रूल नंबर थ्री कैसे होगा? ये आपका concave mirror है, ये आपका फोकस हो गया, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया। अब कोई भी लाइट जो फोकस में से गुजर रही है वो यहाँ पे स्ट्राइक करने के बाद parallel to the principal axis हो जाएगी, यानी कि लाइट इधर से जा रही है और इधर जा रही है। देखिए ये दोनों रूल एक दूसरे के रिवर्सिबल हैं। और रूल नंबर फोर, अगर हम concave mirror ऐसे लेते हैं, ये फोकस हो गया, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, ये आपका पोल हो गया। अगर कोई भी लाइट पोल के ऊपर स्ट्राइक करती है तो यहाँ पे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन लगाएंगे, जिस एंगल से ये स्ट्राइक कर रही है उसी एंगल से ये वापस चली जाएगी। ये रूल नंबर फोर है। तो जब हम इमेज फॉर्मेशन की बात करेंगे तो हम सिर्फ रूल नंबर वन, टू और थ्री यूज़ करेंगे, इसको हम यूज़ नहीं करेंगे। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ क्लियर पिक्चर्स जो मैंने rule number one, rule number two, rule number three और रूल नंबर फोर की मैंने बताई थी। तो देखिए यहाँ पे फोकस में से जा रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर में जो लाइट स्ट्राइक कर रही है वो वापस चली जा रही है, जो फोकस में से गुजर रही है वो पैरेलल होगी प्रिंसिपल एक्सिस के, तो ये हम यूज़ नहीं करेंगे फोर्थ नंबर रूल। तो अब हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे कि अगर हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज करें तो कैसी इमेज फॉर्म होगी और कैसे उसमें चेंजेस आएंगे। तो मान लो ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये आपका concave mirror है, ये आपका फोकस हो गया, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया। मान लो पहले जो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे पड़ा हुआ है, जब उससे लाइट ओरिजिनेट होगी तो वो पैरेलल ही लगेंगी हमें यहाँ पे। तो जो लाइट यहाँ पे आ रही है वो पैरेलल आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस से, तो हमारा रूल नंबर वन लगेगा, तो वो फोकस में से गुजर जाएगी। अगर हम सेकंड लाइट बीम लें तो वो क्या करेगी, यहाँ पे स्ट्राइक करेगी, वो भी फोकस में से गुजर जाएगी।
तो इससे क्या होगा, आपकी image फोकस के ऊपर बनेगी, ये लगभग जीरो साइज की होगी। तो ये हो गया फर्स्ट रूल। अब हम बात करते हैं सेकंड की। तो मान लो आपका ये concave mirror है और यहाँ पे आपका फोकस हो गया, यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया और यहाँ पे आपका इनफाइनाइट हो गया। अब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है, तो मान लो ये ऑब्जेक्ट है आपका। तो अगर यहाँ से पहली लाइट जाएगी parallel to the principal axis, वो गुजर जाएगी आपकी फोकस के बीच में से, तो यहाँ हो गया। अब हम दूसरी लाइट की बात करते हैं, जो लाइट यहाँ से ओरिजिनेट होगी और सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास करेगी, तो अगर वहाँ से ऐसे आएगी तो वापस वह चली जाएगी, जो रूल नंबर टू बोलता था। तो आपकी जो image कैसे फॉर्म होगी यहाँ पे, तो आपकी image की प्रॉपर्टी क्या होगी, वो फॉर्म होगी सी एंड एफ के बीच, ये रियल फॉर्म होगी, इन्वर्टेड फॉर्म होगी, जैसे इन्वर्टेड बन रही है, और ये डिमिनिश्ड होगी, मतलब छोटी होगी ओरिजिनल ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन। अब हम बात करते हैं कि अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर होगा और ये आपकी यहाँ पे जो है ऑब्जेक्ट हो गया, तो पहली जो लाइट जाएगी वो क्या करेगी, वो फोकस में से गुजर जाएगी। तो जो light parallel to the principal axis वहाँ पे फॉल कर रही थी तो फोकस में से बाहर आ रही है। अब हम थर्ड रूल अप्लाई करेंगे कि आपकी जो लाइट है वो फोकस में से गुजर रही है, तो ऐसे कुछ गुजरेगी तो वो parallel to the principal axis हो जाएगी, ऐसे कुछ। तो आपकी जो image बनेगी वो ऐसे बनेगी। तो यहाँ पे आपकी प्रॉपर्टी क्या होगी, image formation centre of curvature के ऊपर ही होगी, image इन्वर्टेड होगी और image का साइज जो होगा वो सेम होगा ऑब्जेक्ट के साइज के इक्वल। तो ये हो गया कि अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर है। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में हो तो कैसे image फॉर्म होगी। ये आपका concave mirror है, अगर आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे प्लेस है तो कैसे image फॉर्म होगी। तो देखिए पहली रे यहाँ पे गई और इसके फोकस में से गुजर गई ऐसे। दूसरी रे अगर हम सेंटर ऑफ कर्वेचर में से निकालें तो कैसे निकलेगी, ऐसे करके कहीं पे ऐसे। तो image फॉर्म होगी यहाँ पे। आपकी image सेंटर ऑफ कर्वेचर और इनफाइनाइट के बीच में क्रिएट हो रही है। ये हाईली मैग्नीफाइड है, इन्वर्टेड है और रियल है। तो देखिए अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में है तो आपकी जो image है वो हाईली मैग्नीफाइड होगी, इन्वर्टेड होगी और रियल होगी। मान लो अभी ऑब्जेक्ट आपका फोकस के ऊपर पड़ा हुआ है, तो फोकस के ऊपर अगर पड़ा हुआ है तो कैसे लाइट जाएगी, यहाँ से लाइट प्रोड्यूस होगी और ये फोकस में से ऐसे गुजर जाएगी। और अगर हम यहाँ पे बात करें कि सेंटर ऑफ कर्वेचर में से अगर लाइट गुजारने की बात करें, ये कैसे करेगी, कुछ ऐसे।
ये दोनों जो बीम्स हैं ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं, तो ये कहीं पे भी इंटरसेक्ट नहीं करेगी। तो इस केस में जो आपकी image है वो इनफाइनाइट पे बनेगी, हाईली मैग्नीफाइड बनेगी, ये image आपकी इन्वर्टेड भी होगी। तो देखिए अगर आपका ऑब्जेक्ट फोकस के ऊपर पड़ा हुआ है तो ऐसी image की फॉर्मेशन होगी। अब हम लास्ट पोजीशन चेंज करते हैं। देखिए ये आपका है concave mirror. अगर अब आपका ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में है तो कैसे image फॉर्म होगी? तो पहला ऐसे फोकस में से ऐसे गुजर गई, और दूसरी लाइट हम पास करते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर में से, तो ये ऐसे। तो देखिए ये दोनों बीम जो है ये एक दूसरे से डाइवर्ट हो रही हैं, तो ये आगे चल के कहीं पे भी नहीं मिलेंगी, तो image फॉर्मेशन होगी नहीं। तो इसकी image फॉर्मेशन करने के लिए हमें इसको पीछे एक्सटेंड करना पड़ेगा, तो image आपकी पीछे बनेगी। ये एक ही ऐसा केस है यहाँ पे वर्चुअल image बनेगी, इरेक्ट image बनेगी, जैसे सीधी image बनेगी, और ये मैग्नीफाइड होगी। तो ये मैंने आपको छः तरीके बता दिए कि image फॉर्मेशन के डिफरेंट डिफरेंट जगह पे ऑब्जेक्ट को रखे कि कैसे image फॉर्म होगी। तो अब हम बात करते हैं concave mirror की रियल लाइफ इम्प्लीमेंटेशन। तो देखिए concave mirror को हम कन्वर्जिंग mirror भी बोलते हैं। कोई भी लाइट अगर वो पैरेलल जा रही है तो वो फोकस में कन्वर्ज करेगी, तो इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं सोलर कुकर में। देखिए कभी आप जो कान वाले डॉक्टर के पास गए हो तो वो फोरहेड के ऊपर एक ही mirror लगा के बैठा होता है, जिससे वो लाइट जो है वो हमारे कान के बीच में फोकस करता है, वो भी concave mirror होता है। तो पूरी की पूरी लाइट वो है फोकस कर रहा है कान के बीच में। वो हमारी गाड़ी की हेडलाइट होती है, वहाँ पे पैराबोलाइड mirror यूज़ होता है। वहाँ पे हम क्या करते हैं कि बल्ब को फोकस के ऊपर रखते हैं। तो देखिए क्या फिनोमिना होता है। देखिए बल्ब जो है वो सारे डायरेक्शन में लाइट प्रोड्यूस कर रहा है, बट हमें सिर्फ एक सिंगल बीम ऑफ लाइट चाहिए आगे देखने के लिए। तो वो कैसे होगी? यहाँ से जो लाइट है वो सीधी जा रही है, अगर यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट करेगी तो ये यहाँ पे स्ट्राइक करेगी। तो concave mirror क्या करता है कि जो भी लाइट फोकस में से गुजर रही है उसको पैरेलल कर देता है, parallel to the principal axis. तो ये पैरेलल हो जाएगी। अगर ये भी लाइट यहाँ पे स्ट्राइक करेगी ये भी पैरेलल हो जाएगी, अगर ये भी लाइट यहाँ पे स्ट्राइक करेगी ये भी पैरेलल हो जाएगी, यहाँ पे ये भी पैरेलल हो जाएगी। तो सारी की सारी जो लाइट है वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी, तो हमें एक सिंगल बीम ऑफ लाइट दिखेगी। तो ऐसे चलती है हमारी गाड़ी की हेडलाइट। अब हम बात करते हैं convex mirror की। तो convex mirror कैसे होता है? ये आपका convex mirror है। तो हम पहले रूल की बात करते हैं कि रूल नंबर वन कि वो कैसे रिफ्लेक्ट करेगा। तो देखिए ये आपका पोल है, यहाँ पे आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है, यहाँ पे आपका कहीं पे फोकस है। तो अगर कोई भी light parallel to the principal axis आती है तो, तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन की वजह से यहाँ से रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी। तो अगर हम इसको पीछे से एक्सटेंड करेंगे तो ये तो ये फोकस में से गुजर जाएगी। तो पहला रूल तो हो गया, कोई भी अगर light parallel to principal axis आएगी तो अगर उसको हम पीछे एक्सटेंड करेंगे तो वो फोकस में से गुजरेगी। अब हम बात करते हैं रूल नंबर टू की। अब कोई भी लाइट जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजरेगी, मान लो ऐसे, तो वो क्या करेगी, रिफ्लेक्ट बैक करेगी। ये हो गया रूल नंबर टू आपका। अब हम करते हैं रूल नंबर थ्री की बात। अगर कोई भी लाइट फोकस में से गुजरने की कोशिश करेगी तो वो क्या करेगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी, ऐसे आएगी और ऐसे हो जाएगी। अब रूल नंबर फोर, अगर कोई भी लाइट पोल पे स्ट्राइक करेगी तो वही एंगल बना के वो पोल से वापस चले जाएगी। तो देखिए यहाँ पे आपकी क्लियर पिक्चर है कैसे लाइट रिफ्लेक्ट करती है Convex mirror में। तो देखिए rule number one, rule number two, rule number three, rule number four. Light जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ रही है वो वापस चली जा रही है, फोकस में से गुजर रही है। और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में आ रही है वो बिल्कुल वापस चली जा रही है उसी डायरेक्शन में। रूल नंबर थ्री, फोकस में से अगर कोई लाइट गुजरने की कोशिश कर रही है तो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो रही है। और रूल नंबर फोर हम यूज़ नहीं करेंगे image फॉर्मेशन में। तो देखिए Convex mirror जो है वो concave mirror की तरह कम्प्लेक्स नहीं है, ये बहुत ही आसान है। तो हमने ये बना लिया Convex mirror आपका। तो मान लो आपका ऑब्जेक्ट जो है इन्फिनिटी और पोल के बीच में है तो क्या होगा, तो यहाँ पे लाइट बीम जो है पैरेलल आएगी और यहाँ से रिफ्लेक्ट बैक करी जाएगी। तो ये आगे एक्सटेंड करें तो फोकस पे होगी। अगर और लाइट वहाँ से आएगी तो वो भी यहाँ से रिफ्लेक्ट बैक और फोकस से गुजरेगी। तो जो आपकी image है वो फोकस के ऊपर बनेगी और जीरो साइज की बनेगी। देखिए ये हो गया पहली कंडीशन। अगर हम सेकंड कंडीशन की बात करें, अगर आपका ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट और पोल के बीच में खड़ा है तो कैसे होगा, पहली लाइट यहाँ पे स्ट्राइक करेगी और ये यहाँ से चली जाएगी, हम फोकस पे एक्सटेंड कर देते हैं इसको, ये फोकस में से गुजरेगी। तो मान लो अगर लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजरने की कोशिश करती है तो देखिए ये ऐसे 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 गुजर रही है, ऐसे ऐसे ऐसे, तो आपकी image फॉर्मेशन यहाँ पे होगी ऐसे। तो इसका क्या मतलब कि जो आपकी image फॉर्म हो रही है वो पोल और फोकस के बीच में फॉर्म हो रही है, वो वर्चुअल फॉर्म हो रही है, इरेक्ट होगी और थोड़ी सी डिमिनिश्ड होगी। तो ये दो तरह की image फॉर्मेशन होती है Convex mirror में। तो Convex mirror का रियल लाइफ में कहाँ पे यूज़ होता है? हमारी गाड़ियों में जो रेयर mirror लगा होता है ना, वहाँ पे जो Convex mirror का यूज़ होता है। तो देखिए हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, हम चाहते हैं कि mirror में हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो पीछे वाली साइड दिखे, ताकि जो हमारी जो डिसीजन मेकिंग है वो आसानी से हो सके। तो यहाँ पे जो image बन रही है वो रियल बन रही है और डिमिनिश्ड बन रही है, तो ज़्यादा एरिया जो है कैप्चर कर पाता है रेयर mirror. सो जो हम गाड़ी में रेयर mirror यूज़ करते हैं वो Convex mirror की रियल लाइफ एग्जाम्पल है। तो होप नाउ यू अंडरस्टैंड कि Convex mirror और concave mirror कैसे काम करते हैं, उनकी रियल लाइफ एग्जाम्पल्स कौन सी है और इन दोनों में image फॉर्मेशन कैसे होती है।